प्तर परदेश रावस्ती गिलोला बिलाग के गाउं लच्मन नगर ग्रामसवा फत्वापुर के निवासी बुधाई राम सहीत 16 गरीब परिवार के लोगों का सन 2011 के बीपियल सूची में नाम दर्ज है लेकिन इन सभी गरीब परिवार के लोगों का परधान मंत्री आवास स्योजना के लाब से वंचित होना पड़ रहा है विशेश परिशानी तो घर की आबास की बहुत है और तो परिशानी किसी तरीके से हम लोग जेल लेते हैं लेकिन आबास की इतनी दिक्कत है कि खाना पीना हराम है सब कुछ भीग जाता है पानी वर्सता है उत्ता आते हैं बना कर रख देती है उरते उसको लेकर भग जाते हैं बंदर कूद करके कुल सीधा पिसान खा लेते हैं बरतन भाणा कपड़ा लपता नोच डालते हैं लेकर भग जाते हैं दाओ पाते हैं लेकिन हमारा समस्या आज तक कोई सुना नहीं ना परधान सुना ना सिक्रेटरी स सुना और किसी को आता नहीं हूं कि कऊन कि सदकारी के पास जाएं यह दोनों को जानता हूं यह जो कि ठीक है तुमारा समस्या डील हो जाएगा फिर देखते नहीं है न कुछ करते हैं किया आपका सूची में नाम है? हाँ जी, 2011 के सूची में नाम भी है और आज तक कि कोई सरकारी हो जना हम लोगों को मिलता ही नहीं है, न मिला है न मिलेगा, उनमें तो यही है हमको घर मकान अगर मिल जाए आबास तो रहने का सुध्धा हो जाए विश्यत पर्यसानी तो रहने का ही है बाल बच्चे सुखित रहेंगे उसमें करेंगे खाएंगे जो कुछ कमा करके लाएंगे दूहजार साहब बारा से सुखिम बीपिय ले नाम होते हुए कोई गयरा जो नहीं मिल ला है परधान परफ बीस साल फत्वा पूर रहे चुके वहाँ भी कहा और फिर ये परधान है वहाँ भी कहा सर लेकिन कोई सुनवाई हमारी करही ने रहे है और आपके जैसे कितने लोग हैं अबरे जैसे साहब 15-16 लोग इसे परे हैं कि पाव पात्रों नहीं सुनाई हो रहा है मैं इस वीडियो को देखने वाले सभी दर्सकों से हमारी अपील है कि आप लोग गिलोला बिला के खंड विकास दिकारी का मुबाइल नमबर 94-46-46-46 पर कॉल करके दबाव बनाएं और हमारी मदद करें मैं रही सहमात उत्तर परदेश जिलासरा वस्ती इंडिया अनहाट के लिए